मित्रों, आज हम पढ़ेंगे Panday bechan Sharma उग्र की आत्मकथा अपनी खबर का एक भाग। आप देख रहे हैं Cbse Hindi with MathuraDas। आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारह की ऐच्छिक हिंदी की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग एक का पाठ आठ, Panday bechan Sharma उग्र की आत्मकथा अपनी खबर। देखते हैं लेखक का परिचय। Panday bechan Sharma उग्र का जन्म सन 1980 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के चुनार नामक तहसील में हुआ। परिवार में आर्थिक अभाव के कारण व्यवस्थित शिक्षा पाने का अवसर लेखक को नहीं मिला। सन 1915 ईस्वी से पढ़ाई की शुरुआत तो की तो सन 1920 ईस्वी में जेल जाने से शिक्षा में अवरोध पड़ा। सन 1921 में आपकी रिहाई जेल से हो गई। सन 1921 ईस्वी से लेकर सन 1924 ईस्वी तक दैनिक आज बनारस में कहानियां, कविताएं आदि का लेखन किया। इसके बाद कोलकाता में मतवाला के संपादक रहे। यह भी एक पत्र है। कुछ समय मुंबई में जाकर फिल्म लेखन का कार्य भी किया। आंतरिक नैसर्गिक प्रतिभा के कारण अपने समय के आप अग्रणीय चित्रगद्य शिल्पी के रूप में पहचान पाने वाले बने। आपको निराला की तरह पुरातन पंथियों का कठोर विरोध सहना पड़ा। आपने पत्रकारिता भी की। इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। देखते हैं रचनाएं, सभी प्रसिद्ध हैं, प्रमुख लेखकों में से हैं हिंदी के, इसलिए। कहानी संग्रह पंजाब की महारानी, कालकोठरी, कंचन सी काया, कला का पुरस्कार आदि। उपन्यास है चंद हसीनों के खतूत, बहुत प्रसिद्ध है। बुधवा की बेटी, दिल्ली का दलाल आदि। आत्मकथा है अपनी खबर, जिसका एक भाग आज हम पढ़ेंगे। संपादन किया है आज, वीणा, स्वराज, स्वदेश, विक्रम, विश्व विश्वमित्र आदि का। साहित्यिक परिचय। उग्र जी बाल मुकुंद गुप्त की परंपरा के तेजस्वी लेखक थे। उनका मानना था कि बाबूराव विष्णु पराडकर आज पत्रिका के संस्थापक थे, ने उनकी भाषा को व्याकरण की व्यवस्थित पद्धति के अनुसार चलना सिखाया तथा भाषा को नया संस्कार दिया। पत्रकारिता से वृद्धि का सक्रिय संबंध था। बुद्धि का पत्रकारिता से बुद्धि का सक्रिय संबंध था। मतवाला मंडल के प्रमुख सदस्य के रूप में यह बुद्धि नहीं है, पत्रकारिता से उग्र जी का सक्रिय संबंध था। क्षमा चाहूंगा इसके लिए। पत्रकारिता से उग्र जी का सक्रिय संबंध था। मतवाला मंडल के प्रमुख सदस्य के रूप में उनकी विशेष पहचान थी।
अब देखते हैं पाठ का परिचय। प्रस्तुत पाठ Apni Khabar -Panday bechan Sharma Ugra जी की आत्मकथा अपनी खबर का एक अंश है। साठ वर्ष पूरे होने पर उन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी और बीते शुरुआती बीस वर्षों की बातें बताई। उन्होंने बताया कि इस दौरान उन्होंने कितना संघर्ष किया और किन किन मुसीबतों का उन्हें सामना करना पड़ा। लेखक का मानना है कि उनका प्रारंभिक जीवन नर्क के समान था। लेखक के बचपन में ही उनके पिताजी का साया उनके सर से उठ गया। उनके यहाँ दोनों समय के भोजन तक के पैसे ना होते। ऐसे में लेखन ऐसे में लेखक शिक्षा कहाँ से पाता। लेखक ने अपनी आप बीती के माध्यम से अपने सामाजिक जीवन की विभिन्न समस्याओं का निरूपण किया है। उग्र जी द्वारा इस पाठ में समाज में फैली रूढ़ियों, अंधविश्वासों, मान्यताओं और बुराइयों का बहुत ही नज़दीक से विश्लेषण किया गया है। उग्र जी ने अभिजात्य वर्ग की कपट वृत्ति का भी यहाँ यथा चित्रण किया है। उनकी सशक्त वर्णन शैली पाठक को रोमांचित कर अंत तक बांधे रखती है। निर्भीक और साफ बयानी उनकी विशेषता है। उन्होंने जैसा जीवन जिया वैसा ही अपने साहित्य में कह डाला। अब देखते हैं पाठ का सारांश विस्तार से। सारांश अपनी खबर। लेखक का जन्म हुआ सद्दपुर मोहल्ले की बम्भन टोली गली में। गली में अधिकतर मकान ब्राह्मणों के थे और उग्र का जन्म जब जन्म हुआ तो किसी प्रकार की कोई खुशियाँ नहीं मनाई गई, क्योंकि उनके जीवित रहने की उम्मीद बहुत कम थी। इसलिए उन्हें कुछ पैसे में बेच दिया गया ताकि वे जिंदा तो रहें। इस कारण उनके अजीब अजीब नाम भी रखे गए। जन्मजात बेचा जाने के कारण उनका नाम बेचन रख दिया गया। पिता की मृत्यु के बाद लेखक बड़े भाई के अंडर में आ गए, जो विवाहित थे। उन्हें हिंदी, संस्कृत, बांग्ला आदि भाषाएँ अच्छे से आती थी। वे वैद्यक व ज्योतिष में भी टांग अड़ा लेते थे। लेखक ने अपने परिवार, अपनी गली के लोगों का परिचय कराया है। जुए ने सब लोगों को बर्बाद कर रखा था। लेखक का भाई भी इस जुए की लत से परेशान था। उसने भाभी और माँ के गहने बेच दिए। उन्हें पुलिस द्वारा पकड़ा गया और उन पर केस भी चलाया गया। लेखक का भाई शहर छोड़कर पहले काशी और फिर अयोध्या की एक रामलीला मंडली में एक्टिंग करने लगा। घर की स्थिति बहुत खराब थी। माँ को दूसरों के घर में मजदूरी कर काम चलाना पड़ता था। भोजन वस्त्र तक के लाले पड़ गए थे। अतः शिक्षा दीक्षा की हालत क्या होगी, आप सहज ही अनुभव कर सकते हैं। लेखक का यह समय तर्क नर्क के समान बीता। कुछ समय बाद भाई साहब ने लेखक को साधुओं की रामलीला मंडली में बुला लिया। यहाँ वे लेखक पर निगाह नहीं रखते यहाँ वे लेखक पर निगाह रखते और इस मंडली में लेखक ने सभी तरह के किरदार धीरे धीरे करना शुरू कर दिया। यहाँ रहकर रामायण की चौपाइयाँ गाने लगे। लेखक ने आगे मंडली से संबंधित कई घटनाओं का वर्णन किया है। तात्कालिक समाज में अंधविश्वास और रूढ़िवाद का अंधेरा छाया हुआ था। सारे ब्राह्मण जजमानी के नाम पर खुली भीख लिया करते थे। लेखक ने अपनी आत्मकथा में ऐसा कहकर उन पर तीखा प्रहार किया है। लेखक ने तो यह भी कहा है कि वे अपने आप को ब्राह्मणी के घर में पैदा हुआ असाधारण शूद्र मानते हैं। उन्होंने मूर्ति पूजा पर भी व्यंग किया व समाज में फैले जुआ, चोरी, मद्यपान आदि व्यभिचार का भी वर्णन किया। यह भी कारण है कि जिसके कारण समाज में औरतों को सताया जाता है। लेखक ने अपने ऊपर गुजरी सारी घटनाओं को अपनी इस पुस्तक में प्रस्तुत किया है। समाज में हो रहे अत्याचार, अव्यवस्था व झूठ की बुनियाद पर टिके हुए समाज के माध्यम से लेखक द्वारा उस समय के समाज का सजीव बखान किया गया है। धर्म के ठेकेदार और ठगों को व्यंग के माध्यम से करारा जवाब दिया गया है। तो यह था पाठ अपनी खबर। अब पाठ से हमने क्या जाना देखते हैं। लेखक का व्यक्तित्व कैसा था? लेखक का बचपन कैसा बीता? लेखक को अपने बचपन में किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? तात्कालिक समाज में क्या क्या बुराइयाँ थी? लेखक ने उन बुराइयों पर किन शब्दों के माध्यम से कुठाराघात किया है? लेखक कैसे समाज को अच्छा मानता है? तो यह था आज का पाठ Panday bechan Sharma उग्र की आत्मकथा अपनी खबर। यह था आपका channel CbsE Hindi with MathuraDas। हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें अवश्य बताएँ। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।